हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं sine formula, law of sines. बड़े ध्यान से समझिएगा, आज ये फॉर्मूला हमारे सामने है, इसका प्रूफ भी करेंगे और इस फॉर्मूले को किस तरह से यूज़ किया जाता है examples भी करेंगे। फॉर्मूला है A upon sine A equals B upon sine B equals C upon sine C. अब ए बी और सी क्या है, ये देखिए, ये ट्रायंगल है हमारे पास A B C. A vertex के सामने वाली साइड उसकी लेंथ ए, बी वर्टेक्स के सामने वाले की साइड बी और सी वर्टेक्स के सामने वाली साइड सी। तो अगर ये सिचुएशन है, ऐसी ट्रायंगल है, तो this is known as sine formula, इसे Sine Formula बोलते हैं। इसका प्रूफ करने के लिए हमें कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। एक काम करते हैं, इसी में एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं ए डी। मान लीजिए ये मैंने ए डी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये लेंथ जो है ये तो ए है, हम इस तरह से मेंशन कर देते हैं, ए डी हमारे पास परपेंडिकुलर, ठीक है जी। अब देखो ये हमने परपेंडिकुलर बनाया, तो इसके बाद मैं अगर इस ट्रायंगल में जाऊं, in triangle A B D, A B D triangle में साइन बी की वैल्यू क्या होगी? साइन बी होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर है हमारे पास ए डी और हाइपोटेन्यूज है ए बी, राइट। ये ए डी को इधर साइन बी से मल्टीप्लाई कर दो, ए बी को साइन बी से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ए डी की वैल्यू आ गई, यानी कि A D is equal to A B की वैल्यू तो सी है, यानी कि सी इंटू साइन बी। इसे नंबर वन मान लीजिए। इस ट्रायंगल में हमने ए डी की वैल्यू निकाल ली। अब इधर वाली ट्रायंगल में जाएंगे, ए डी सी ट्रायंगल, इधर एंगल बी लिया था ना, तो इधर एंगल सी लेते हैं। सी एंगल के लिए साइन सी यूज करेंगे, same perpendicular upon hypotenuse, that means A D upon A C. इसे सॉल्व करेंगे तो यहां से भी ए डी की वैल्यू निकालनी है। ए सी की वैल्यू कितनी है, बी है, तो बी जब साइन सी से मल्टीप्लाई होगा तो बी इंटू साइन सी, ये वैल्यू आ जाएगी जी। This is number two. अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन बन चुकी है, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड क्या होगा? फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, ये भी ए डी है, ये भी ए डी है, तो इसका मतलब ये जो सी साइन बी है it will be equal to B sine C, right. और इसका नेक्स्ट स्टेप आगे क्या होगा, यहाँ लिख रहे हैं। इसके बाद ये साइन सी इधर नीचे ले आओ और साइन बी इधर नीचे ले जाओ, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो हम यहाँ तक पहुँच गए जी, C upon sine C is equal to B upon sine B. देखो ये पिछले वाली दो चीज़ें प्रूव हो गई, इसे मान लेते हैं equation number A, capital A, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, अब प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिमिलरली लिख रहा हूँ, ठीक है जी। सिमिलरली क्या करना है, यहाँ तो हमने जब ए डी परपेंडिकुलर बनाया था तो देखो बी और सी का रिलेशन प्रूव हुआ। कहता अगर मैं परपेंडिकुलर ए डी की बजाय यहाँ पे बी डी बना देता, डी पॉइंट इधर लेके बी डी बना देते, तो ए और सी का रिलेशन कंप्लीट हो जाता, यानी कि क्या प्रूव हो जाता, A upon sine A is equal to C upon sine C. ये करके दिखाने की जरूरत नहीं, सिमिलरली लिख दिया, अभी ये है तो ये भी प्रूव हम कर सकते हैं। तो फ्रॉम ए एंड बी क्या प्रूव हो गया जी, जो हम प्रूव करना चाहते हैं, A upon sine A is equal to B upon sine B equal to C upon sine C. और ये कौन सा Formula है, Sine Formula. इसे रिवर्स फॉर्म में भी यूज हो सकता है, आप ऊपर sine A sine B sine C रखिए, नीचे ए बी सी लिख दीजिए, still it is okay, right. तो ये था इसका प्रूफ। अब चलते हैं कैसे इस फॉर्मूले को क्वेश्चंस में यूज करते हैं, ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लीजिए ये क्वेश्चन है हमारे पास, in any triangle A B C prove that sine B minus C by two is equal to B minus C by A cos A by two. यहाँ देखते ही समझ आ जाएगा कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, ये स्मॉल ए बी सी का मतलब ऑपोजिट वाली साइड का नाम दे रखा है ए बी सी। तो जो अभी मेथड किया है वो हम यूज कर सकते हैं। कैसे, बाय लॉ ऑफ साइंस, यानी कि Sine Formula. हम क्या लिखते हैं जी, A upon sine A is equal to B upon sine B equal to C upon sine C. ये तीनों इक्वल होते हैं ना, तो इसको मान लेते हैं के, कि ये सारे के के इक्वल है। तो यहाँ से स्मॉल ए की वैल्यू क्या आएगी, साइन ए के से मल्टीप्लाई होगा तो it will be K sine A, बी की वैल्यू के साइन बी, और लास्ट जो स्मॉल सी है इसकी वैल्यू के साइन सी आएगी जी। चलिए तीनों की वैल्यू निकल गई। अब मेरे पास क्या था, b minus c by a, तो अब एक काम करते हैं, b minus c upon a की वैल्यू निकालते हैं। B है के साइन बी, सी है के साइन सी, नीचे डिनोमिनेटर a है उसकी जगह पर के साइन ए। अब देखो k कॉमन निकाल के कट जाएगा, हमारे पास क्या बचेगा, सिर्फ sine B minus sine C upon sine A, अपने पास ये बचेगा। अब ऊपर देखो sine C minus sine D का हमने फॉर्मूला कर रखा है, क्या होता था Formula, two cos C plus D by two sine C minus D by two, तो यहाँ पे लगेगा two cos B plus C by two sine B minus C by two. नीचे क्या है, साइन ए, साइन ए को हम two sine A by two cos A by two लिख सकते हैं, राइट। अब थोड़ा सा काम रह गया हमारे पास करने वाला, जैसे ये b प्लस सी है ना हमारे पास, b प्लस सी को हम लिख सकते हैं 180 माइनस ए। ये ध्यान से समझिएगा ये स्टेप, बाकी चाहे सब सेम पड़ा रहने दो। यहाँ इस स्टेप को बहुत अच्छे से समझना है आपने। क्यों समझना है, देखो बी और सी, ए बी सी क्या है, एंगल्स हैं। A plus B plus C क्या होता है, 180 डिग्री, तो बी प्लस सी क्या होगा, 180 minus A, angle sum property use की हमने। नीचे तो हमारे पास सेम है फिलहाल, two sine A by two cos A by two, ये दोनों अभी एज इट इज़ रहने देते हैं। अब इसके बाद क्या होगा, ये देखो इसको स्प्लिट करोगे ना, थोड़ा मैं एक स्टेप काट रहा हूँ, टू से 180 को काटोगे तो बनेगा 90, एक बार यहाँ पे लिख रहा हूँ, और ए को टू से डिवाइड करोगे ए बाई टू बनेगा, यानी कि कोस 90 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के, तो ये बन जाएगा two sine A by two, इतनी इतनी जगह का। और आगे है sine B minus C by two, नीचे two sine A by two cos A by two. ये देखो ये दो चीज़ें कट गई। अब बना क्या, लेफ्ट साइड में है b minus c by a, ये जो कोस ए बाई टू है क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो b minus c by a से मल्टीप्लाई होगा तो कोस ए बाई टू बन जाएगा। बस यहाँ पे क्या बचा, sine B minus C by two. देखो यही प्रूव करना है हमें। तो इस तरह से इस फॉर्मूले को यूज़ किया जाता है। एक क्वेश्चन और करते हैं जिसमें यही फॉर्मूला यूज़ किया करेंगे हम। अभी देखिए जैसे ये क्वेश्चन है, for any triangle A B C we need to prove A plus B by C is equal to cos A minus B by two upon sine C by two. बिल्कुल सेम मेथड है। अब मैं दोबारा वो स्टेप्स नहीं कर रहा हूँ, हमारे पास वो आपने कर लेना कि ए की वैल्यू कितनी आई थी, K sine A, same law of sines use करके बी की वैल्यू के साइन बी, सी की वैल्यू K sine C, right. Left side उठाते हैं, लेफ्ट साइड क्या है, A plus B upon C. Let's start using it. A की जगह पर के साइन ए, बी की जगह पर के साइन बी, सी की जगह पर के साइन सी। अब के खत्म, कट जाएगा ऊपर नीचे, ऊपर से कॉमन निकालेंगे तो, तो sine A plus sine B upon sine C. अब देखो sine C plus sine D का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है two sine C plus D by two cos C minus B by two. नीचे क्या बना जी, साइन सी को हम क्या लिख सकते हैं, two sine C by two cos C by two. Same question है, देखो 180 की जगह पर 180 माइनस सी, ए प्लस बी की जगह पर 180 माइनस सी, नीचे two cos A minus B by two, नीचे two sine C by two cos C by two. अब होगा क्या, ये 90 माइनस सी बाई टू है ना, तो साइन 90 माइनस थीटा होता है कोस थीटा के, तो ये बना two cos C by two, फिर cos A minus B by two, नीचे same two sine C by two cos C by two. अब टू से टू कट गया, कोस सी बाई टू से कोस सी बाई टू कट गया, we will be left with cos A minus B by two upon sine C by two. बस यही हमने प्रूव करना था। I hope अब Sine Formula यूज़ कैसे करते हैं आपको ये भी समझ आ गया होगा और आज का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर है। आगे हम कोसाइन फार्मूला अपने नेक्स्ट Lecture में करेंगे। Thank you.